Welcome back to Mommy's Planet India. नए साल में मैं पल्लवी आपका स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कोल्ड डायरिया के बारे में। जी हाँ, बच्चों को अक्सर ठंड में ये प्रॉब्लम हो जाती है। बच्चों को बहुत ज़्यादा दस्त होती है, तीन बार, चार बार, पाँच बार बच्चे काफ़ी सुस्त हो जाते हैं और कभी कभी इमरजेंसी की सिचुएशन आ जाती है कि हमें हॉस्पिटल भागना होता है। तो आज हम इसके बारे में बात करेंगे, कोल्ड डायरिया क्या होता है, क्या इसके शुरुआती लक्षण होते हैं, क्या घरेलू उपचार करना है और कब हमें इमीडिएट हॉस्पिटल भागना है। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है जो मैं हर बार करती हूँ, वीडियो पसंद आए तो आपको पता है क्या करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। और अगर आप इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखना चाहते हैं तो यूट्यूब पे टाइप करें मॉमीज़ प्लैनेट इंडिया। देखिए, बच्चों को अक्सर ठंड में बहुत ज़्यादा सर्दी, ज़ुकाम, बुखार ये सारी चीज़ें होती रहती हैं, लेकिन जब आपका जो बच्चे का पॉटी है वो तीन बार से ज़्यादा होने लगे तो आपको सतर्क हो जाना है। अगर बच्चे की पॉटी ग्रीन हो रही है, बहुत बदबू के साथ हो रही है या बिल्कुल पानी जैसा हो रहा है, तो ये एक साइन है जो बताता है कि बच्चे को कोल्ड डायरिया हो गया है। बच्चे को बहुत ज़्यादा फीवर भी तेज़ आ सकता है, बच्चा सुस्त हो सकता है, बच्चे को कभी कभी बहुत ज़्यादा वॉमिटिंग होती है, बच्चा बहुत ज़्यादा पीला दिखने लगता है। इसके अलावा बच्चे को बहुत ज़्यादा सर्दी ज़ुकाम भी रहता है। तो ये सारे साइंस बताते हैं कि बच्चे को कोल्ड डायरिया हो गया है। आपको इसे हल्के में नहीं लेना है, because कई बार क्या होता है ना कि बच्चों को टीथिंग हो रही होती है तो हम सोचते हैं कि चलो दांत निकल रहे हैं इसलिए हो रहा है, लेकिन जब बहुत ज़्यादा होने लगे तो उसको आप कोल्ड डायरिया ही समझेंगे और तुरंत उसका इलाज करेंगे। जनरली क्या होता है कि बच्चों की आदत होती है फिंगर्स को मुंह में रखने की, या आप टॉयज़ देते हैं तो वो मुंह में रख लेते हैं, तो जर्म्स जो होती है वो आसानी से पेट में चली जाती है। कभी कभी बच्चों को हम अनहाइजेनिक फूड दे देते हैं, बहुत ज़्यादा साफ़ सफाई का ध्यान नहीं रखते हैं, तो ऐसे में कोल्ड डायरिया होने का चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। इसीलिए हमेशा कहा जाता है कि एक साल से छोटे बच्चों को सिर्फ और सिर्फ बॉइल्ड वाटर ही आप देंगे। कुछ भी अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो उबले हुए पानी में ही बनाएंगे, because पानी के थ्रू जर्म सबसे ज़्यादा पेट में जाते हैं। तो अभी क्या करना है कि बच्चे को बहुत पॉटी हो रही है, तो अगर बच्चा छः महीने से छोटा है, जी हाँ, अभी ये उपाय आपको ध्यान से सुनना है। अगर बच्चा छः महीने से छोटा है तो सिर्फ और सिर्फ माँ का दूध देंगे और बच्चे को ओ आर एस का घोल देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने ओ आर एस का पैकेट यहाँ पे दिखाया है। तो इसे आपको क्या करना है, एक लीटर बॉइल्ड वाटर में जो हल्का गुनगुना उसमें बना लीजिए और बच्चे को फ्रिक्वेंटली चम्मच से देते रहिए। अगर बच्चा आपका छः महीने से बड़ा है उसे भी आप सिर्फ यही घोल देंगे। इसके अलावा जो ऊपर का दूध है अगर आप पिलाते हैं, जैसे डब्बे का दूध या गाय का दूध या कोई भी दूध पिला रहे हैं, उसकी मात्रा कम कर देंगे, because जो छः महीने से ऊपर के बच्चे हैं वो दूसरी चीज़ें भी ले सकते हैं, छोटे बच्चे बिल्कुल नहीं ले सकते। तो आप छः महीने से बड़े बच्चों को मिल्क का अमाउंट घटा देंगे, इसकी जगह आप बच्चे को देंगे दाल का पानी। जी हाँ, बिल्कुल पतला दाल का पानी, चावल का मार जिसे स्टार्च बोलते हैं वो आप देंगे। इसके अलावा बच्चों को आप नारियल पानी देंगे, चूँकि अभी ठंडी है तो नारियल पानी का असर भी ठंडा होता है, तो आप तो आप क्या करेंगे, कोकोनट को थोड़ी देर आप धूप में रख देंगे, फिर उसका जो वाटर होता है उसे थोड़ा थोड़ा स्पून से देंगे। तो इससे क्या इससे क्या होगा, बच्चों की बॉडी में पानी की मात्रा बनी रहेगी।
क्योंकि होता क्या है कि बच्चों को बहुत ज़्यादा जब पॉटी होती है तो पानी निकलते जाता है शरीर से और बच्चे सुस्त होने लगते हैं, कमज़ोर होने लगते हैं। तो इसे बचाने के लिए बच्चों को आप फ्रिक्वेंटली, आप हर आधे घंटे पे बच्चे को ओ आर एस का घोल देना ही है, क्योंकि ध्यान देना है कि बच्चे के शरीर में पानी की कमी नहीं हो। होता क्या है कि जब बच्चे को बहुत ज़्यादा पॉटी हो रही होती है तो बच्चों के पेट में भी पेन होता है, मरोड़ होता है, बहुत तेज़ बुखार होता है, तो ये सारी चीज़ें होंगी। तो आपको घबराना नहीं है, बच्चे को ओ आर एस फ्रिक्वेंटली देना है और इमीडिएट आपको डॉक्टर को दिखाना है, because पेट में इन्फेक्शन हो गई है तो इन्फेक्शन ठीक करने के लिए मेडिसिन देना बहुत ज़रूरी है। अगर बच्चे के बहुत ज़्यादा पेट में दर्द हो रहा है, वो सो नहीं पा रहा है, बिल्कुल रोए जा रहा है, तो यहाँ पे आप कुछ घरेलू उपाय कर सकते हैं। जैसे आप जायफल, जिसके मैंने एक वीडियो भी बनाया था, मैंने यहाँ पे लिंक भी दिया है, उसे आप उबले हुए पानी में थोड़ा सा घिसेंगे और बच्चों को एक से दो बार देंगे। ये सारी चीज़ें आठ महीने से ऊपर के बच्चों के लिए है। जायफल आप बच आठ महीने से ऊपर के बच्चों को देंगे तो आप उसे एक से दो बार देंगे तो उनकी जो पेट में मरोड़ हो रही है वो थोड़ी सी ठीक हो जाएगी। बच्चे को बहुत ज़्यादा गैस हो रही है, बहुत ज़्यादा रो रहे हैं, तो हींग चुटकी भर पानी में मिला के बच्चों की नाभि के चारों ओर लगाएंगे और नाखूनों में लगाएंगे, पैर के, हाथ के नाखूनों में। तो इससे क्या होगा, जो गैस भी जो फॉर्म कर रही है दस्त की वजह से वो भी ठीक हो जाएगी। इसके अलावा अगर थोड़े बड़े बच्चे हैं तो उन्हें आप नींबू दे सकते हैं, जैसे नींबू, एक चम्मच चीनी और चुटकी भर नमक का एक मिश्रण मिला के आप बच्चों को दे सकते हैं। तो इससे भी जो बॉडी में जो पानी की कमी हो रही है वो पूरी होती रहेगी। तो ध्यान देना है, जैसे ही बच्चे को दस्त शुरू हो आपको इमीडिएट ओ आर एस का घोल देना है और डॉक्टर को दिखाना है। अब बात करते हैं कि कब हमें डॉक्टर के पास जाना, कब हमें घबराना है, कब वो साइन है जो बताते हैं कि ये अब कंट्रोल से बाहर है। तो अगर बच्चे की पॉटी में ब्लड आ रहा हो, जी हाँ, बच्चे की पॉटी में अगर ब्लड आ रहा हो, फीवर उनका कम नहीं हो रहा हो, बच्चा बहुत ज़्यादा सुस्त हो गया हो, कोई एक्टिविटी नहीं कर रहा हो और उसे टॉयलेट नहीं हो रहा हो, आपको ध्यान देना है कि बच्चे को पेशाब होना ही चाहिए, एटलीस्ट चार से पाँच बार तो बिल्कुल होना चाहिए। अगर बच्चा पेशाब नहीं कर रहा है इसका मतलब है कोई सीरियस प्रॉब्लम है, आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना है, because डायरिया को हम बहुत लाइटली ट्रीट नहीं कर सकते हैं। और ये सारी चीज़ें मैं इसलिए बता रही हूँ because मैं ये सारी चीज़ों से गुजर चुकी हूँ। एक बार आशी को भी इस तरह का प्रॉब्लम हुआ था, तो हमने इस चीज़ को बहुत नज़दीक से देखा है। तो डॉक्टर ये बार बार बोलते थे कि आप चेक करते रहिए बच्चे को सुसु हो रही है। तो यहाँ पे आपको ध्यान देना है, डायपर आप यूज़ करें, लेकिन कोशिश करें कि कपड़े की नैपी हो तो ज़्यादा सही रहेगा। जैसे ही बच्चे को होगा आप तुरंत हटा सकेंगे और पता कर पाएंगी कि बच्चे ने सुसु किया या पॉटी किया है। ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। दूध के लिए डॉक्टर ने मना किया था, ये मैं आपको फिर कह रही हूँ। छः महीने से ऊपर के बच्चे हैं उन्हें आप कोशिश करेंगे लिक्विड डाइट दें, दूध की मात्रा कम दें, because दूध पचाने वाली जो अभी ताकत होती है वो बच्चों में नहीं रहती है, तो फिर और ज़्यादा उनको पॉटी होने लगेगी। तो दूध की मात्रा कम दें, दाल दें, पतला दलिया दें। इसके अलावा बच्चों को आप मार दें, चावल का जो मार होता है वो दें।
ओ आर एस का घोल दें, जो कुछ भी लिक्विड चीज़ें हैं वो देना है। जब बच्चा का बॉडी थोड़ा सा संभलने लगे तो उसके बाद आप दूध देना शुरू कर सकते हैं। तो ये सारी जानकारी है Cold diarrhea के बारे में। आप बिल्कुल सतर्क रहिए, ध्यान देते रहिए। ध्यान देना है कि बच्चे कोई भी ऐसी चीज़ मुंह में ना ले जो जर्म से भरी हुई हो, because एक बार जब प्रॉब्लम शुरू होता है तो जाने में काफ़ी टाइम लगता है। तो I hope आपके बच्चे बिल्कुल स्वस्थ रहें, बिल्कुल हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। कोई भी परेशानी हो, कुछ भी हो तो आपको इमीडिएट उनका जो फर्स्ट एड है ओ आर एस का घोल वो शुरू कर देना है, डॉक्टर को दिखाना है और बिल्कुल भी वरी नहीं करना है। तो ये रहा आज का वीडियो। अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ बताना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। देखते रहें Mommies Planet India. Thank you.